चली में एक सोरी स्मा ना चाहती है आप मैं कश्मीरी बंदित हूं और मैं कश्मीर की रहना हूं छी हार मैं Dr. Kavitah हूं और मैं उस जगह रहती थी जहां पर पीक मिलीटेंस थी 1990 में , उसको सोपर बोलते हैं हमारे घर को कश्मीरी मिलीटेंस ने एक बेस बना लिया था इसको मरना है, इसको मरना है, तो उस ताइम माई माई मॉन्स प्रेगनेंट, डॉक्टर ने बोल दिया कि आप निकल जाओ यहां से, चले जाओ यहां से, वो पेन आप सोच सकते हो कि क्या पेन होगा, हम लोगों क्या, अब हमें बता नहीं है कि मेरी मदर जो है, ऐसे डिलिमा म मता डॉक्टर थी, तो जो साइंटिस से, उस ताइम वो किछी कॉन्फरेंस के लिए बाहर गये थे, जब वापस आये, उनको रास्ते मी मार दिया गया, उनकी जो वाइफ थी, उनको ले जाया गया, घर से निकालके उनका गैंग रेभ हुआ, उतना ही नहीं, उसके बाद उ बाहर के लोग जो है, उनको सब को पता भी नहीं होगा कि वो पेन, क्या होता है, हम नहीं कैसे टॉलरेट किया है वो वाला पेन, उसकी बात, हम लोग चले गाए, निकल के वहां से, रात के अंधिर में एक टैक्सी में, सब कुछ छोड़ के वहां से, कुछ नहीं था हमारे मैं मेरे पापा, मैं ठोटी सी बहुत, मेरे पापा और मेरी मदर, हाई रिस्क बेबी था वो, बड़ी मुश्किल से, हम लोग धक्के खाते हुए, एम्स पहुंचे, एम्स तेबल नहीं था कोई, डिलिवरी हुई, मेरे मावाब के पास इतने भी पैसे नहीं थे, कि वो मेर यह तो मैं पर रियल स्टोरी सुना रही हूँ, यह तो मेरे आप बीती है, तो मैं आपको अपनी कहानी सुना जो कितनी पैनफुल है, ऐसी हजारो स्टोरी है, मेरे एक और हमारे पडोसी थे, उनकी भी रिलिटेव्स रहे जाते थे वाँ पर, उनको तो गाई भी दिया गया जंदा, इमाजन करो, एसेड मेडाली, डेड बोरी ही नहीं मिली, कितनी फीमेल्स को उठा के ले गए, आज तक नहीं पता हूँ, सब वेट कर रहे हैं, कब पता नहीं यह कोई वापस आएगा या नहीं आएगा, तो यह जो सारी स्टोरी हैं, होरिबल स्टोरी हैं, कोई इम आजन नहीं कर सकता है, कोई यह सोच नहीं सकता है कि कश्मीरी लोगों पर यह सब कुछ आज तक किसी में कुछ बोला नहीं, आज तक किसी को कोई पें फील नहीं हो, कश्मीरी पंडिक नहीं रहते हैं, कश्मीर में, यह किसी को समझ नहीं आया गया, आज तक दुन्या में, वह तो डिवाइड रूल अबदुल्ला के खुद के बेटे खुद के बच्चे ग्रांड चिल्डन सब फॉर इन में सब पढ़ रहे हुआ और यह इलिटरेट लोग क्योंगी वह इलिटरेट हैं उनको पता नियों इनको इलिटरेट ही रहने देना चाहते हैं वह कुछ नहीं क करते हैं ब्रेन बाषी रहे हैं आप वहां से आप से जानना चाहेंगे कि आप क्या देखते हैं कि किस तरह से जो है अब आखरी समय चल रहा है आखरी समय चल रहा है, हमें सल्यूशन चाहिए इस प्रॉब्लम का, हम यह मतलब यह नौन हीलिंग अलसर नहीं हो ना चाहिए कि हम थोड़ी से दवाई लगा देतें, जख्खा में वो थोड़ा सा भर जाता है, फिर थोड़े दिन अबाद उस पर से खून निकलना लगता है, इस नौन हीलिंग अलसर नहीं से, इसको काट के फेको, इस प्रॉब्लम को जड़ से खतम करो, यह नहीं चलेगा, मतलब कहानी नहीं चलेगी, इसको जड़ से खतम करो, देखिए यह जो है कस्मीरी पंडित है और इनकी आप भी तीनों ने सुनाई, काफी दर्दनाक कहानी ह और यह एक नहीं, हजारों सेकडों कियों की कहानी है, इस समय पूरे कस्मीर को और पूरे हिंदूस्तान को चाहिए, कि वो एक चुट हो, और इस आतंकवाद के नाशूर को जो है, जो नाशूर बन चुका इस समय, उसका इलाज करे मुझे पात को और आंसर से है, यह कश्मीर में इतना बड़ा मैसे कर हुआ, बच्चे, बुड़े, फीमेल, लेडिस, जैंट, सब को मार दिया गया, बिट्टा कराटे ने मारा, सब को बता है, वो फिर भी आद गूम रहे है, किसे ने उसको ने पकड़ा, किसे ने उसको ने डेताओं को सर्मानी चाहिए, जो है इस तरह की साधतों बड़ी जो है राजनीती कर रहे है, सर्मानी चाहिए